नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। इस video में हम लोग बात करने वाले हैं LALIT NARAYAN MITHILA UNIVERSITY DARBHANGA LNMU Darbhanga के पार्ट थ्री result के सुधार के बारे में। ठीक है, बहुत सारे result जो है वो आपको पेंडिंग देखने को मिल रहा होगा। बहुत सारा स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका जो है वो result आया है और पेंडिंग लिखा हुआ है, चाहे BA Part 3 का हो, BSc Part 3 का हो या फिर BCom Part 3 का हो। result pending क्यों लिखा हुआ है हम लोग इस बारे में बात करेंगे। ठीक है, उसके बाद result pending क्यों लिखा हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। फिर अगर result में आपका result में आपका U/R लिखा हुआ है और U/R का मतलब क्या होता है आपको नहीं पता है तो उसके बारे में भी बात कर लेंगे। किसी का result अगर not found है तो उसका जवाब भी इस video में देने का कोशिश करेंगे। और जो MWP 1 लिखा हुआ है और MWP 2 लिखा हुआ है उसका क्या सॉल्यूशन होगा हम लोग इस video में बात करेंगे। कैसे आपका पार्ट थ्री का result ठीक होगा, कैसे सुधार करेंगे आप पार्ट थ्री का result, ठीक है, क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट रेडी रखना पड़ेगा और कैसे जो है वो एप्लीकेशन लिखा जाता है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो देखिए, एप्लीकेशन लिखे, लिखा जाता है उसके बारे में जो बात करेंगे उसका video जो है वो पहले ही बना दिया गया है। अगर आपको एप्लीकेशन लिखने के बारे में जानकारी लेना है तो वो video पहले ही जाके देख लीजिएगा। इसके ऊपर एक अलग video बना दिया गया है जो स्क्रीन पे अभी आपको दिख रहा है थंबनेल, वैसा वही video आप जाके देख लीजिएगा या फिर TELEGRAM पे Link मिल जाएगा, वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए जो है वो एक अलग video भी बनाया हुआ है, वो आप चाहे तो देख सकते हैं या चाहे तो आप इस video को देख सकते हैं। और एप्लीकेशन कैसे लिखना है पूरा डिटेल में हम लोग नेक्स्ट video में बात कर लेंगे। फिलहाल जो ये सवाल है कि पेंडिंग रिजल्ट क्यों है, result pending क्यों किया गया, result not found है तो क्या करें, कब तक result आएगा, उसके बाद U/R लिखा है इसका मतलब क्या हुआ, MWP 1 लिखा हुआ है ये कैसे सुधार होगा, MWP 2 लिखा हुआ है ये क्यों लिखा हुआ है, कैसे सुधार होगा। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पेंडिंग क्यों लिखा हुआ है। ठीक है, तो पेंडिंग क्यों लिखा हुआ है, पेंडिंग लिख, लिखा होने का बस आपका जो आपके पास दो ही कारण होगा, या तो आपके पास पार्ट वन का result pending होगा या आपका पार्ट टू का result pending होगा। ठीक है, परमो पार्ट वन का result आपका अपडेट नहीं हुआ होगा, चाहे पार्ट टू का result पेंडिंग अपडेट नहीं हुआ होगा। तो पार्ट वन का result अगर अपडेट नहीं हुआ है इसका मतलब MWP 1 लिखा हुआ है और MWP लिखा हुआ है इसका मतलब पार्ट टू का result अपडेट नहीं हुआ है। ठीक है, तो पार्ट टू का result अगर पास हो जाता है तो पार्ट थ्री का result ठीक हो जाएगा आपका। अगर सिर्फ ये लिखा हुआ है तो, अगर MWP लिखा हुआ है तो पार्ट टू का result पास होना पड़ेगा और MWP 1 लिखा हुआ है तो पार्ट वन का result पास होना पड़ेगा, और दोनों लिखा हुआ है तो दोनों में पास होना पड़ेगा। दोनों का नंबर अगर नहीं चढ़ाया गया है तो कुछ दिन इंतजार कीजिएगा, नंबर चढ़ जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर आपने दोबारा एग्ज़ाम दिया था, आप पास भी हो गए थे, या पिछला आपके पास पार्ट वन का मार्कशीट है जिसमें पास लिखा हुआ है, पार्ट टू का मार्कशीट है जिसमें पास लिखा हुआ है, फिर भी आपका result जो है वो पेंडिंग लिखा हुआ है। ठीक है, उनको क्या करना है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो पहले ये result not found वाले को जो है वो बता देते हैं, ये लोग चले जाएंगे अपना।
रिजल्ट नॉट फाउंड जो है वो इसलिए बता रहा है क्योंकि आपका रिजल्ट जो है वो अपडेट ही नहीं किया जा किया गया होगा, ठीक है। तो धीरे धीरे रिजल्ट नॉट फाउंड या फिर एक्स रेगुलर स्टूडेंट वाले जो स्टूडेंट है उनका रिजल्ट जो है वो रेगुलर स्टूडेंट के रिजल्ट के बाद जो है वो कुछ दिन, दो तीन दिन बाद या चार दिन बाद या एक सप्ताह तक जो है वो धीरे धीरे रिजल्ट अपडेट होते रहता है। तो वेबसाइट पे आप अपना रोल नंबर डाल के रोज़ चेक करते रहिए, कभी भी अपडेट हो सकता है। इसका कोई फिक्स डेट नहीं होता है कि ये जो रिजल्ट नॉट फाउंड है वो कब ठीक होगा, कब आएगा आपका रिजल्ट। अगर बहुत दिन तक, सात आठ दिन तक आपका रिजल्ट नहीं दिखाता है तो आप एप्लीकेशन दे सकते हैं कि मेरा रिजल्ट जो है वो वेबसाइट पर नहीं दिखा रहा है, और आप अपना एडमिट कार्ड जो आप एग्ज़ाम दिए हुए थे और अटेंडेंस जो है वो जमा कर दीजिएगा, वो आपका रिजल्ट जो है वो ठीक कर देंगे। आपका रिजल्ट दो से तीन दिन में अपडेट कर दिया जाएगा वेबसाइट पे, ठीक है। या फिलहाल आप जो है वो सात से आठ दिन इंतजार कर लीजिए, अगर नहीं आता है तब आप एप्लीकेशन लिख के जमा कीजिएगा और साथ में डॉक्यूमेंट लगा दीजिएगा। अब U R क्यों लिखा हुआ है इसके बारे में बात करते हैं। तो U R इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि आपको ग्रेस मार्क दे के पास किया गया है, ग्रेस मार्क दे के पास किया गया है, यानी आपका रिजल्ट अगर फर्स्ट डिवीज़न है या फिर आपका रिजल्ट अगर सेकेंड डिवीज़न है तो आप ऑनर्स में देखिएगा आपका ऑनर्स का जो मार्क होगा, ऑनर्स का जो मार्क होगा वो 475 होगा, चाहे 476 होगा, 77, 78 या उनासी, ठीक है। तो 475, 76, 77, 78 या उनासी होगा जिनका ऑनर्स में, उनको U R लिखा होगा, ठीक है, और फर्स्ट डिवीज़न कर दिया होगा, यानी कि आपको जो है वो तीन चार मार्क, पाँच मार्क जो है वो दे दिया गया है फर्स्ट डिवीज़न करने के लिए, आपको फ्री में मिल गया। ऐसे समझ लीजिए कि आपको जो है वो एक से लेके पाँच मार्क तक फ्री में दे दिया गया है फर्स्ट डिवीज़न करने के लिए। आपको 475 आ रहा था और फर्स्ट डिवीज़न करने के लिए आपको चाहिए था 480, तो यूनिवर्सिटी ने आपको दे दिया पाँच मार्क और हो गया आपका 80, तो हो गया फर्स्ट डिवीज़न। लेकिन वो पाँच मार्क लिखा नहीं गया, उसके बदले में लिख दिया U R, ठीक है, उसके बदले में लिख दिया U R. ऐसा जो है वो आप समझ लीजिए, आपका U R लिखने का मतलब है आपको ग्रेस मार्क दे के पास कर दिया गया है और कुछ नहीं है, ये आप जो है वो समझ के चलिए, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं जिनका result MWP1 लिखा हुआ है, MWP 2 लिखा हुआ है। डिटेल में अब बात कर लेते हैं कि ये ठीक कैसे होगा, ये सुधार कैसे होगा। MWP 1 लिखा हुआ है, उसका सॉल्यूशन बात कर लेते हैं। Same to same solution MWP के लिए भी है, ठीक है। तो दोनों के लिए एक ही सॉल्यूशन है, आप बस ध्यान से सुन लीजिए। MWP 1 लिखा हुआ है, इसका मतलब फर्स्ट पार्ट का रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ है। MWP 2 लिखा हुआ है, यानी कि सेकेंड पार्ट का जो है वो रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ है, ठीक है। आपको करना क्या है, अगर आपने पार्ट वन का एग्ज़ाम आप जो है वो एक बार प्रमोट हो गए थे, अगर आप जो है वो एक बार क्या हो गए थे, प्रमोट हो गए थे और दोबारा एग्ज़ाम आपने दिया हुआ था, दोबारा एग्ज़ाम दिए, दोबारा एग्ज़ाम देने के बाद आपका क्या हुआ, आपका रिजल्ट जो है वो पास हो गया, आपका दोबारा एग्ज़ाम दिए, आप रिजल्ट जो है वो पास हो गए, यानी क्वालिफाइड लिखा हुआ है, क्वालिफाइड लिखा हुआ है आपके रिजल्ट में, आपके रिजल्ट में क्वालिफाइड लिखा हुआ है, तो वो वाला रिजल्ट जिसमें क्वालिफाइड लिखा हुआ है वो वाला रिजल्ट पार्ट वन का पुराना रिजल्ट, ठीक है, पार्ट वन का पुराना रिजल्ट मार्कशीट, पार्ट वन का नया वाला मार्कशीट जो पास हुआ है, उसके बाद पार्ट टू का भी मार्कशीट और पार्ट थ्री का भी मार्कशीट, सब मार्कशीट और सब एडमिट कार्ड एप्लीकेशन लिख के सबको एक साथ फोटोकॉपी करवा के जमा कर दीजिएगा और आपका रिजल्ट सुधार हो जाएगा, ठीक है। करना क्या है आपको, एडमिट कार्ड सबका part one, part two, part three जितना एग्जाम आप दिए हैं सबका admit card, part one, part two, part three जितना मार्कशीट आपके पास है ऑनलाइन डाउनलोड किया हुआ सबका मार्कशीट आप ले लीजिएगा, सबका फोटोकॉपी और एक एप्लीकेशन लिखिएगा और उस एप्लीकेशन पे कॉलेज पे जाके साइन मोहर करवा लीजिएगा और यूनिवर्सिटी में जाके जमा कर दीजिए, ठीक है, वो आपका सुधार होगा। उसके बाद एम डब्ल्यू पी के लिए भी वही करना है, बस आपको क्या करना है, पार्ट वन पार्ट टू का रिजल्ट लेना है। रिजल्ट वो वाला लेना है जिसमें पास लिखा होगा या फिर क्वालिफाइड लिखा हुआ, ठीक है। अगर आपके पास क्वालिफाइड वाला रिजल्ट है तो पुराना जो प्रमोटेड रिजल्ट है वो भी ले लीजिएगा, ठीक है। प्रमोटेड वाला रिजल्ट भी ले लीजिएगा, पास वाला रिजल्ट भी ले लीजिएगा, क्वालिफाइड वाला रिजल्ट भी ले लीजिएगा और पार्ट थ्री का रिजल्ट जो पेंडिंग है वो भी ले लीजिए, ठीक है। सब रिजल्ट, सब मार्कशीट जितना भी आपने डाउनलोड किया हुआ है सब मार्कशीट ले लीजिए, सब एडमिट कार्ड ले लीजिए, एक एप्लीकेशन लिखिए और कॉलेज में जाके साइन मोहर करवाइए और जाके यूनिवर्सिटी में जमा कर दीजिए, ठीक है। ये हो गया आपका सॉल्यूशन। यही सॉल्यूशन है, MWP 1 लिखा हुआ है यानी कि पार्ट वन का मार्क अपडेट नहीं हुआ है। हाँ, अगर आपका मार्क दिया ही नहीं है कि कोई सब्जेक्ट यहाँ पे लिखा है लेकिन मार्क जीरो है या फिर मार्क अपडेट नहीं किया गया है, तो दो चार दिन इंतजार कीजिए, वो मार्क धीरे धीरे अपने अपडेट हो जाएगा, ठीक है। वो यूनिवर्सिटी के तरफ से अपडेट नहीं किया गया है, अगर मार्क नहीं दिया है तो वो धीरे धीरे अपडेट कर दिएगा, ठीक है। और किसी सब्जेक्ट में एबसेंट कर दिया है, एग्ज़ाम देने के बाद भी एबसेंट कर दिया गया है, तो दो तीन दिन इंतजार कीजिए, अपडेट होगा तो ठीक है, नहीं तो फिर आपको वही करना पड़ेगा, एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा और एप्लीकेशन लिख के डॉक्यूमेंट के साथ जमा करना पड़ेगा, ठीक है। तो एप्लीकेशन लिखना कैसे है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा आपको जिनको एबसेंट कर दिया गया है और या फिर जिनको एप्लीकेशन लिखना है MWP 1 सुधार करवाने के लिए या फिर MWP 2 सुधार करवाने के लिए, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। पूरा सिर्फ एप्लीकेशन के बारे में बात करेंगे कि एप्लीकेशन लिखा कैसे जाएगा दोनों के लिए, ठीक है। रिजल्ट सुधार जिनका जो है वो रिजल्ट पेंडिंग है उनके लिए भी या फिर रिजल्ट एबसेंट कर दिया है उनके लिए भी, ठीक है।
समझ गए M two M W P part one किस लिए लिखा हुआ है, यानी कि पार्ट वन का रिजल्ट प्रमोटेड था, आपने दोबारा एग्जाम दिया लेकिन रिजल्ट वेबसाइट पे अपडेट नहीं ही नहीं हुआ अभी तक, इसीलिए आपका रिजल्ट पेंडिंग है। और एम डब्ल्यू पी लिखा हुआ है इसीलिए क्योंकि पार्ट टू का रिजल्ट पेंडिंग है, पार्ट टू का रिजल्ट भी अपडेट नहीं किया गया है वेबसाइट पे, पास नहीं है पार्ट टू के रिजल्ट में, वेबसाइट पे अपडेट नहीं किया गया है, इसीलिए आपका रिजल्ट जो है वो पेंडिंग है पार्ट थ्री का, ठीक है। तो पार्ट थ्री का रिजल्ट सुधार करवाने के लिए अगर ये लिखा है तो पार्ट वन का रिजल्ट सुधार होगा पहले, और ये लिखा है तो पार्ट टू का रिजल्ट पहले सुधार होगा। और पहले से सुधार किया हुआ मार्कशीट है तो उसको जाके जमा करना है एप्लीकेशन के साथ, पार्ट थ्री का रिजल्ट भी सुधार कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर कुछ समझ में ना आए तो आप नीचे कमेंट कर लीजिएगा, और जो एप्लीकेशन लिखने का बात है वो हम लोग नेक्स्ट video में बात कर लेंगे।